नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दिव्यांग व्यक्तियों के लिए खुशखबरी, इन शहरों में मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पिचानवे हजार से अधिक दिव्यांगों को आवास मुहैया कराने की तैयारी। बहुत से ऐसे शहर हैं जिनमें दिव्यांग व्यक्तियों को आवास मिल भी गए हैं। अब ये पिचानवे हजार जो आवास है वह किन शहर में और किन दिव्यांगों को मिल रहे हैं, उसकी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलने जा रहे हैं। यदि आप भी दिव्यांग व्यक्ति हैं और आपने भी आवास बनवाने के लिए ऑनलाइन आवेदन किया हुआ है, यह जानकारी आपके लिए बहुत ही काम की है, ज़रूरी है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सकें। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए, आज हम बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार द्वारा जो उत्तर प्रदेश में रहने वाले दिव्यांग व्यक्ति हैं जिन्हें आवास घर दिए जा रहे हैं उनके बारे में। तो यहाँ पर आप देखिए, मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत चालू वित्तीय वर्ष में पैंसठ हजार से अधिक दिव्यांगजनों को आवास मुहैया कराए जाएंगे। यानी कि पैंसठ हजार ऐसे और दिव्यांग व्यक्ति रह रहे हैं जिन्हें आवास सरकार देने जा रही है। वहीं चालू वित्तीय वर्ष में इस योजना के अंतर्गत पिचानवे हजार पाँच सौ तिरपन, माफ कीजिएगा, पिचानवे हजार पाँच सौ तैंतीस लाभार्थियों को आवास आवंटित किए जाने की तैयारी सरकार ने ये भी कर ली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना में आवास पाने में वंचित लोगों को प्रदेश में मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत आवास मुहैया कराए जा रहे हैं। यानी कि देखिए, प्रधानमंत्री आवास योजना ये एक भारत सरकार की योजना है। अब ये तो पूरे भारत में लागू है। अब यानी कि राज्य में जो लोग रह गए थे जिनको आवास घर इस योजना से नहीं मिले थे, उन्हें अब मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत राज्य में रहने वाले दिव्यांगों को आवास प्रदान किए जाएंगे। योजना के अंतर्गत वर्ष 2023-24 में सर्वाधिक आवास उपलब्ध कराए जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य द्वारा मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत पिचानवे हजार पाँच सौ तैंतीस लाभार्थियों के लिए प्रथम किस्त प्रथम किस्त के रूप में तीन सौ छियासी करोड़ रुपए की धनराशि स्वीकृति भी प्रदान की जा चुकी है। बता दें कि मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में प्राकृतिक आपदा, काला देखिए काला जार से प्रभावित और इसी के साथ साथ ही वह देखिए वन टांगिया और इसी के बाद मुसहर, कोल, सहरिया, थारू, लोहार, चेरो, बैगा, नट और बैगा, दिव्यांगजन, कुष्ठ रोग से प्रभावित परिवार एवं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण ग्रामीण से वंचित परिवारों को आवास उपलब्ध कराए जा रहे हैं। देखिए आज की जानकारी में आपने समझा जो दिव्यांग व्यक्ति हैं उनमें से किन किन व्यक्तियों को सरकार आवास प्रदान कर रही है। यहाँ पर ये आप चीज़ें देख रहे हैं कि किन लोगों को आवास मिल रहे हैं। अब यदि आप भी इनमें से किसी भी एक कैटेगरी में आते हैं या आप प्राकृतिक आपदा से पीड़ित हैं या काला बाजार से प्रभावित है, देखिए काला जार से प्रभावित है, या यहाँ पर देखिए कोल, सहरिया, थारू लोहार, या आप इन कैटेगरी में आते हैं तो आपको भी आवास घर मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत दिया जा सकता है, आपको भी आवास मिल सकता है यदि आप उत्तर प्रदेश राज्य के निवासी हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। आप सभी दिव्यांग व्यक्तियों के लिए यह एक latestnews एंड newupdate है। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।